आज केंद्र सरकार की 55 विभागों की योजनाएँ हम डीबीटी के माध्यम से इन गरीब परिवारों को ऑलरेडी उनके बैंक के खाते में दे रहे हैं। उसका खर्चा है 1.8 लाख करोड़। अलग अलग योजना में किसी में 500, किसी में 800, किसी में 2000 रुपया पहली तारीख को किसान के खाते में पहुँच जाता है, गरीब के खाते में पहुँच जाता है। अब फ़ूड एक्ट में लिखा है, राइट टू फ़ूड एक्ट में, कि आप यहाँ अनाज दे सकते हैं या डीबीटी के माध्यम से दे सकते हैं या उसके लिए बदले में पैसा दे सकते हैं। उसका इस साल खर्चा रखा है 1.84 लाख करोड़। फर्टिलाइजर का हम लोग दे रहे हैं, अभी कंपनियों के माध्यम से जाता है, अगर प्रत्यक्ष किसान को चला जाए पिचहत्तर हजार करोड़। मनरेगा उस 1.8 में इंक्लूडेड है, लेकिन पीएम किसान इंक्लूडेड नहीं है। पीएम किसान भी उसी के माध्यम से जाता है गरीबों को, पिचहत्तर हजार करोड़। और स्वास्थ्य के लिए तो बीस हजार करोड़ खर्च कर रहे हैं। तो अगर हम ये सारा का सारा, इसमें से काफी कुछ लगभग 60-70 फीसदी हम डीबीटी से दे रहे हैं, बाकी भी डीबीटी से शुरू कर दें, जो होना चाहिए मैं मानता हूँ। तो इन गरीब परिवारों को जो नरेंद्र मोदी जी ने दिया है वो आज की तारीख में है 5.34 लाख करोड़ जो आज दिया जा रहा है। तो ये कौन सा 3.6 लाख करोड़ डीबीटी के माध्यम से देकर आप गरीब पे एहसान कर रहे हो? उससे डेढ़ गुना ज्यादा तो हम दे ही रहे हैं।